जय माता दी दोस्तों, बम बम भोलेनाथ दोस्तों। दोस्तों, महाशिवरात्रि आने वाली है और हर कोई शिव जी के इस पर्व का बेसब्री से इंतज़ार कर रहा है, प्रतीक्षा कर रहा है, क्योंकि ये साधना की महारात्रि है। शिव जी से कनेक्ट होने की रात्रि है। शिव कौन है? शिव यानी कि बाबा भोलेनाथ, शिव शंकर, शिव जी, रुद्र, नीलकंठ आदि इनके अनेक नाम हैं। भगवान शिव सौम्य आकृति और रौद्र रूप दोनों धारण किए हुए हैं। सृष्टि के संहारकर्ता अधिपति शिवजी ही हैं। शिवजी अनादि और सृष्टि प्रक्रिया के आदि स्रोत हैं। शिवजी काल हैं, महाकाल हैं। हिंदू हिंदू देवताओं के भगवान भोले शंकर देवों के देव महादेव हैं। देवता तो देवता, असुर राक्षस भी उनके उपासक थे। भगवान भोलेनाथ औगड़दानी हैं, त्रिनेत्रधारी हैं। अगर आपके ऊपर किसी भी प्रकार के कुंडली में दोष हो तो भगवान शिव जी की पूजा सबसे उत्तम बताई जाती है। शिव जी बहुत ही सरल हैं, भोलेनाथ हैं और बहुत ही कम प्रयासों में प्रसन्न होने वाले हैं। इनकी पूजा बहुत ही सरल होती है। यदि सच्चे मन से एक बार इनको याद भर कर ले तो प्रसन्न हो जाते हैं। केवल बेलपत्र और एक लोटा जल से प्रसन्न हो जाते हैं मेरे बाबा भोलेनाथ। तो महाशिवरात्रि फागुन महीने में जो आने वाली है, उसमें यदि आप शिव जी का इस प्रकार से एक लोटा जल और बेलपत्र मात्र से पूजा करेंगे और रात्रि में जागरण करेंगे तो मेरे भोलेनाथ अवश्य प्रसन्न हो जाएंगे। दोस्तों, साल 2020 की महाशिवरात्रि जो फागुन महीने में आने वाली है वो बहुत ही खास होगी। 117 वर्ष बाद राजयोग में मनेगी महाशिवरात्रि। शनि अपनी स्वराशि में रहने वाले हैं, शुक्र उच्च राशि में रहने वाले हैं। कुल मिलाकर वर्ष 2020 की फागुन मास की शिवरात्रि विशेष राजयोग बना रही है, जो कि लगभग 117 साल बाद ऐसा होने जा रहा है। दोस्तों, वर्ष की कुछ रात्रियां साधना के लिए विशेष मानी गई हैं। शरद पूर्णिमा की रात्रि, दीपावली की रात्रि और महाशिवरात्रि को तो सिद्ध रात्रि कहा गया है। धर्मशास्त्रों के अनुसार महाशिवरात्रि को भगवान शिव ने संरक्षण और विनाश का सृजन किया था, क्योंकि शिवजी के अंदर लय प्रलय दोनों ही समाई हैं तथा इसी दिन भगवान शिव एवं पार्वती जी का विवाह भी संपन्न हुआ था। पौराणिक मान्यताओं की माने तो शिव और आदि शक्ति के मिलन की रात्रि को ही महाशिवरात्रि कहते हैं। माना जाता है कि शिवरात्रि की रात आध्यात्मिक शक्तियां जागृत हो जाती हैं और भक्ति और जो पूजा करने का जो फल है वो अपने चरम पर होता है। तो ये रात्रि बहुत ही खास होती है। इस रात्रि में यदि शिव जी का ध्यान, पूजा, अर्चना आदि किया जाता है और विशेषकर शिवलिंग का यदि हम अभिषेक करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा वो लाभकर होता है और बहुत ही ज़्यादा विशेष पुण्य की इससे प्राप्ति होती है। पुराणों के अनुसार फागुन मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी चतुर्दशी तिथि को जब सूर्य अपनी कुंभ राशि में और चंद्रमा मकर राशि में था, तब शिव और पार्वती माता का विवाह हुआ था। तो हर वर्ष हम इसी दिन माता पार्वती और शिव जी का विवाह भी कराते हैं और पूरी श्रद्धा के साथ महाशिवरात्रि मनाते हैं। दोस्तों, वैसे तो प्रत्येक माह में शिवरात्रि आती है, परंतु साल की दो शिवरात्रियों को महाशिवरात्रि माना जाता है। एक तो फागुन मास की और दूसरा श्रावण मास की। दोस्तों भारत के कुछ हिस्सों में जैसे श्रावण मास में कांवड़ लाने का विधान है, उसी तरीके से कुछ हिस्सों में फागुन मास में भी लोग कांवड़ लाते हैं, हरिद्वार से जल लाते हैं और शिवलिंग का अभिषेक करते हैं। परंतु इस समय में जो कांवड़ लाई जाती हैं उनका प्रचलन थोड़ा कम है, लेकिन इस समय की लाई गई कांवड़ ज़्यादा कठिन रहती हैं क्योंकि बहुत ही कम लोग लाते हैं तो बहुत ज़्यादा कांवड़ लाने वालों को सुविधाएँ नहीं प्राप्त होती हैं, मौसम ठंडा होता है तो ये काफ़ी कष्टकारी होती हैं, कठिन तपस्या होती है फागुन महीने में कांवड़ लाने की। दोस्तों, इस वर्ष 2020 में 21 फरवरी शाम को पाँच बजकर बीस मिनट तक त्रयोदशी तिथि रहेगी और इसके बाद चतुर्दशी तिथि प्रारंभ हो रही है और इसीलिए शिवजी का ये महापर्व हम 21 फरवरी को मनाएंगे। दोस्तों, इसमें कंफ्यूज होने की कोई आवश्यकता नहीं है। वर्ष 2020 में हम 21 फरवरी या 22 को यह त्यौहार मनाएं तो मैं आपको सरल शब्दों में आपको ये बात बता देती हूँ कि इसका नाम ही शिवरात्रि है और 22 फरवरी की शाम को चतुर्दशी तिथि समाप्त हो जाएगी। तो आपको 21 फरवरी को व्रत, पूजा, जप, तप, ध्यान करना है, रात्रि जागरण करना है एवं शिव जी का संपूर्ण शिव जी की पूजा का आपको संपूर्ण समय मिलेगा। इसलिए 21 फरवरी को ही आपको ये व्रत पूजन करना श्रेष्ठ होगा। उम्मीद करती हूँ कि आपका कन्फ्यूज़न दूर हो गया होगा। दोस्तों, वैष्णव संप्रदाय के अनुसार जिस तिथि में सूर्योदय होता है उससे ही उसमें ही हम ज़्यादातर त्यौहार मनाते हैं, परंतु शिवरात्रि में रात्रि की आराधना का ही महत्व है, तो इसलिए हम 21 फरवरी को ही ये व्रत मनाएंगे। आप बिल्कुल कंफ्यूज ना हो। तो मेनली शिवरा महाशिवरात्रि का यह पर्व 21 फरवरी को ही मनाया जाएगा।
दोस्तों, अब मैं आपको बताती हूँ कि महाशिवरात्रि की पूजा के विभिन्न शुभ मुहूर्त कौन-कौन से हैं। दोस्तों, निश्चित काल की पूजा जो रात में होती है उसका जो प्रभाव है बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली होता है। तो महाशिवरात्रि में हमें निश्चित काल में यदि संभव हो सके पूजा करनी चाहिए। तो उसका जो समय है निश्चित काल का वो है 21 फरवरी को रात्रि बारह बजकर सात मिनट से लेकर के बारह बजकर छप्पन मिनट तक। इस प्रकार निश्चित काल की जो पूजा है उसकी कुल अवधि हमें 49 मिनट्स मिलेगी। तो आप इस समय पूजा करें। दोस्तों, निश्चित काल में शिवलिंग का अभिषेक सर्वोत्तम माना जाता है और यदि संभव हो सके तो आप इसे अपने घर पे करें, मंदिर में जाकर के करें। तो आप शिव जी की आराधना करें, इससे आपको अपनी पूजा का हजार गुना फल प्राप्त होगा। तो महाशिवरात्रि में निश्चित काल सबसे सर्वोत्तम, सब सर्वोच्च पूजा का समय माना गया है। इसके अलावा दोस्तों, आप यदि पूजा करना चाहते हैं तो प्रथम प्रहर की पूजा यदि आप करना चाहते हैं तो प्रथम प्रहर है 21 फरवरी को शाम को छः बजकर इक्कीस मिनट से नौ बजकर छब्बीस मिनट तक यह रहेगा। तो प्रथम प्रहर की पूजा भी आप कर सकते हैं। द्वितीय प्रहर की पूजा आप नौ बजकर छब्बीस मिनट से बारह बजकर तीस मिनट तक कर सकते हैं और तृतीय प्रहर की पूजा आप रात्रि बारह बजकर तीस मिनट से और रा, रात्रि तीन बजकर छत्तीस मिनट तक कर सकते हैं। और इसी प्रकार से चतुर्थ प्रहर की जो पूजा है वो आप रात्रि तीन बजकर छत्तीस मिनट से प्रातः छः बजकर इकतालीस मिनट तक कर सकते हैं। दोस्तों, चतुर्दशी तिथि का जो प्रारंभ हो रहा है वो 21 फरवरी 2020 को शाम को पाँच बजकर बीस मिनट से इस तिथि का प्रारंभ हो रहा है और चतुर्दशी तिथि का जो समापन हो रहा है वो 22 फरवरी को शाम को सात बजकर दो मिनट पे हो रहा है। तो इस प्रकार से हम जो व्रत का पारण करेंगे वो करेंगे 22 फरवरी को। तो व्रत के पारण का जो शुभ समय रहेगा वो रहेगा सुबह छः बजकर इकतालीस मिनट से शाम को तीन बजकर छब्बीस मिनट तक। तो आप इस प्रकार से व्रत का पारण 22 फरवरी में कर सकते हैं। दोस्तों, इस बार महाशिवरात्रि में सर्वार्थ सिद्ध योग होने के कारण इस दिन शिव पार्वती से जो भी कामना की जाती है वह भोलेनाथ की कृपा से अवश्य ही पूर्ण होती है। सभी शिव भक्त इस दिन शिवालयों में शिवलिंग का जलाभिषेक अवश्य करते हैं। महाशिवरात्रि की रात को आप महाशिव पुराण सुने, पढ़ें और महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें। और इतना ना कर सके दोस्तों तो सबसे आसान और सर्वोपरि ओम नमः शिवाय का जाप करें। ज़्यादा से ज़्यादा दान पुण्य करें, साधु संतों को भोजन कराएं, वस्त्रों का दान करें, पक्षियों को दाना डालें, गायों को हरा चारा डालें, पीपल को जल अवश्य चढ़ा दें। दोस्तों, बहुत ही खूबसूरत दिन है और इस दिन शिव जी की पूजन आराधन करने से विशेष लाभ मिलता है, अनंत गुना फल मिलता है।
इस वर्ष चार राशियों की किस्मत चमकने वाली है। वो राशियां हैं मेष राशि, सिंह राशि, मकर राशि और कुंभ राशि। तो इस शिवरात्रि में पूजन आराधन का इन चार राशियों को विशेष लाभ मिलने वाला है दोस्तों। दोस्तों आजकल समय की बड़ी समस्या है, सभी लोग वर्किंग हैं, तो यदि सामान्य गृहस्थी इतनी गूढ़ बातें, इतनी गूढ़ पूजा और बहुत ही विस्तृत रूप से नहीं कर सके तो वो सूक्ष्म रूप से भी शिव की आराधना कर सकते हैं। सिर्फ एक लोटा जल से रीझने वाले हैं मेरे बाबा। बेलपत्र चढ़ा दीजिए, एक लोटा जल चढ़ा दीजिए, थोड़ा मीठा डाल लीजिए उसमें, गंगा जल डाल लीजिए, दूध डाल लीजिए और ओम नमः शिवाय का जाप करते रहिए। तो दोस्तों महाशिवरात्रि की आप सभी को ढेरों शुभकामनाएं। उम्मीद करती हूँ कि महाशिवरात्रि की ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने रिश्तेदारों में इसे सर्कुलेट कीजिए। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पे अगर आज आप नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। भोलेनाथ आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करें। बम बम भोलेनाथ दोस्तों।